देखिए, हाल ही में सांसद प्रतिभा सिंह की ओर से एक शिकायत की गई थी कि संगठन और सरकार में तालमेल ठीक नहीं है और सीएम सुक्खू संगठन की दरकिनारी कर रहे हैं। लेकिन उसके बाद आज मंत्री विक्रमादित्य सिंह का बयान भी सामने आया है। ये मंडी के दौरे पर थे, जहां इनकी ओर से ये कहा गया है कि संगठन और सरकार के बीच तालमेल बिल्कुल ठीक है और संगठन की सोच के साथ ही सरकार यहाँ काम कर रही है। तो एक तरह से उन्होंने ये कहना चाहा है कि अब सब कुछ ठीक हो गया है। हालांकि प्रतिभा सिंह ने भी पिछले कल कुछ ऐसा ही कहा था, जो उनके शब्द कह रहे थे उसके मुताबिक अब सीएम सुक्खू ने सभी गिले शिकवे दूर कर दिए थे प्रतिभा सिंह के एक फ़ोन कॉल करने के बाद। और आज विक्रमादित्य सिंह के शब्द भी बिल्कुल बदले बदले नजर आए हैं, जिसमें उनका साफ तौर से ये कहना था कि सरकार और संगठन के बीच बिल्कुल तालमेल है और संगठन की सोच के साथ ही यहाँ सरकार काम कर रही है। ये मंडी के दौरे पर गए थे, जहाँ पर भाजपा विधायक अनिल शर्मा ने भी उनका स्वागत किया और पूरे दौरे के दौरान उनके साथ ही नजर आए। लेकिन नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर आज खूब वर्तमान सरकार पर बरसे हैं। दरअसल ये भी मंडी के दौरे पर थे और बड़ी बात इनकी ओर से ये कही जा रही है। दरअसल ये सवाल इन्होंने किया है कि जो एक साल का जश्न मनाया जा रहा है वर्तमान सरकार की ओर से, आखिरकार किस आधार पर मनाया जा रहा है। पहले तो झूठे वायदे कर कर सत्ता कांग्रेस ने हथिया ली, अब कोई भी गारंटी पूरी नहीं हो पाई है। दूसरी बड़ी बात इन्होंने ये कही कि जो एक साल का कार्यकाल रहा है ये निराशाजनक कार्यकाल रहा है, तो ऐसे में किस बात का सेलिब्रेशन यहाँ कांग्रेस की ओर से मनाया जा रहा है। तीसरी बड़ी बात इन्होंने ये कही कि हज़ारों लोग बेघर हो गए हैं, अभी तक कोई भी सुविधा उन्हें ऐसी नहीं दी गई है कि कोई राशि एक तरह से उपलब्ध हो पाई हो या उनके घरों का काम शुरू हो पाया हो, कंस्ट्रक्शन वर्क वहां पर शुरू हो पाया हो, और इस बीच जश्न मनाना कांग्रेस की सरकार ने शुरू कर दिया है। तो एक तरह से नियमों की और धज्जियों नियमों की और बाकी कानूनों की भी धज्जियाँ यहाँ कांग्रेस सरकार ने उड़ाई है और उसके बाद अब एक साल का जश्न मनाने जा रही है। आखिरकार किस आधार पर यह जश्न मनाया जा रहा है, ये विपक्ष के नेता की ओर से आज देखिए सवाल किया गया है और इस पर सीएम सुक्खू की ओर से जवाब भी दे दिया गया है। मुख्यमंत्री सुक्खू ने आज मीडिया से बातचीत करते हुए साफ तौर से ये कहा है कि 10 गारंटियां दी गई थी कांग्रेस की ओर से, जिसमें तीन पूरी हो गई हैं। ओपीएस बहाल हो चुकी है, एक लाख छत्तीस हज़ार के करीब एनपीएस कर्मचारी ओपीएस के दायरे में आ गए हैं। दूसरी बड़ी बात उन्होंने रोजगार को लेकर कही कि 680 करोड़ की स्टार्टअप योजना वर्तमान सरकार की ओर से लाई गई है, जिसका लाभ बेरोजगार युवाओं को मिलने वाला है। इलेक्ट्रिक टैक्सियां उन्हें दी जाएंगी सरकार की ओर से और सरकारी महकमों के साथ अटैच की जाएंगी, जिससे उन्हें रोजगार भी मिल सकेगा और हिमाचल प्रदेश एक हरित राज्य भी बन पाएगा। तीसरी बड़ी बात इन्होंने मिडिल यहाँ सरकारी स्कूल्स को लेकर की है कि जितने भी सरकारी स्कूल हैं उन्हें इंग्लिश मीडियम बनाने पर पहल शुरू हो चुकी है। तो तीन गारंटियां पूरी हो गई हैं, पाँच साल के लिए कांग्रेस की सरकार बनी है। बाकी के आने वाले समय में इन सात के करीब गारंटियों को भी पूरा कर दिया जाएगा, ये सीएम सुक्खू ने आज कहा है। हालांकि एक बड़ी बात उन्होंने और कही कि ये जो एक साल का कार्यक्रम मनाया जा रहा है धर्मशाला के पुलिस ग्राउंड में, इसमें तीन सौ पैंसठ फैसलों का जिक्र लोगों के सामने किया जाएगा। तीन सौ पैंसठ दिनों में तीन सौ पैंसठ फैसले ही वर्तमान सरकार ने लिए हैं, ये मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से आज बड़ा हवाला दिया गया है।
अब देखिए मंत्रिमंडल विस्तार पर आना चाहेंगे क्योंकि अटकलें और ज़्यादा तेज़ हो गई हैं। कारण इसका ये है कि मुख्यमंत्री सुक्खू ने हाल ही में एक स्टेटमेंट दी थी कि जब पाँच राज्यों का चुनावी परिणाम आ जाएगा तो फिर मंत्रिमंडल विस्तार भी होगा। हालाँकि अभी तक सचिवालय में हमें कोई हलचल इसे लेकर नजर नहीं आई। दूसरी बड़ी बात यह है कि जो वरिष्ठ मंत्री हैं कांग्रेस सरकार के चंद्र कुमार, उन्होंने भी ये कहा कि जो एक साल का जश्न मनाया जा रहा है इसी बीच ये नई नियुक्तियाँ होने वाली है, लेकिन फिलहाल लग नहीं रहा है कि 11 दिसंबर को या इससे पहले मंत्रियों को शपथ दिलाई जा सकती है। इसलिए चर्चाएँ काफ़ी ज़्यादा तेज़ है, लेकिन अभी तक अगर हम सचिवालय की बात करें या एक तरह से उन तैयारियों को लेकर बात करें जिससे ये अंदाज़ा मिल सके कि अब जल्दी ही और दो मंत्री मिलने वाले हैं हिमाचल प्रदेश को, तो वैसी कोई तैयारियाँ हमें नज़र नहीं आ रही हैं और अटकलें यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लगाई जा रही हैं। हालाँकि सीएम सुक्खू की ओर से संकेत तो ये भी दिया गया है कि अब यहाँ एक मंत्री जिला कांगड़ा को और एक बिलासपुर को मिल सकता है और इसीलिए अटकलें तेज़ हो गई हैं। पाँच राज्यों का चुनावी परिणाम भी सामने आ गया है, लेकिन ग्यारह दिसंबर से पहले ये संभव हो ऐसा लग नहीं रहा है। और अगर अगले कल को लेकर जानकारी दे तो सीएम सुक्खू भी शिमला वापस लौट आएंगे। उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री की ओर से आज राजधानी शिमला के लिए एक बड़ी घोषणा की गई है। हालाँकि घोषणा पहले ही कर दी गई थी, लेकिन एक तरह से प्रारूप तैयार हो चुका है उस प्रोजेक्ट का, जिसे लेकर स्थानीय लोगों में भी इंतजार है, क्योंकि हर कोई ट्रैफिक की समस्या से यहाँ जूझ रहा है। अब इससे छुटकारा पाने के लिए एक और नया रास्ता निकाला गया है और इसकी जानकारी आज उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने दी कि लगभग राजधानी शिमला में ये यहाँ एक हज़ार पाँच सौ पचपन करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट होगा। दरअसल ये तारा देवी से संजौली के लिए एक रोपवे तैयार की जा रही है ताकि थोड़ा क्राउड सड़क का कम हो सके, इसीलिए ये रोपवे तैयार की जा रही है। और लागत आप देख सकते हैं एक हज़ार पाँच सौ पचपन करोड़ बताई जा रही है। तेरह किलोमीटर की ये रोपवे होगी। इतना ही नहीं, सबसे बड़ी बात ये है कि देश की पहली और दुनिया की दूसरी सबसे लंबी रोपवे ये बताई जा रही है। हालाँकि इससे पहले उत्तराखंड में और गुजरात और मुंबई में भी सबसे लंबी रोपवे का दावा किया गया है, लेकिन उप मुख्यमंत्री का कहना है कि ये तेरह किलोमीटर की सबसे लंबी रोपवे हिमाचल प्रदेश में बनने जा रही है, राजधानी शिमला में बनेगी तारा देवी से संजौली तक। और लगभग इसमें तेरह स्टेशन होंगे, रोपवे के तेरह स्टेशन होंगे और छह सौ साठ कैबिन होंगे, यानी कि जो ट्रॉलीज होंगी वो छह सौ साठ के करीब होंगी और प्रत्येक ट्रॉली में क्षमता होगी आठ से दस व्यक्तियों को ले जाने की और पहुंचाने की। तो एक ये बड़ा कदम हम कह सकते हैं और ऐतिहासिक कदम भी कांग्रेस सरकार का कह सकते हैं। जल्दी ही इस पर कार्य शुरू होने वाला है और ट्रैफिक समस्या से अब शहरवासियों को यहाँ निजात मिल पाएगी। मुकेश अग्निहोत्री ने यह भी जानकारी दी है कि इस रोपवे को न्यू डेवलपमेंट बैंक की मदद से बनाया जा रहा है। तो फिलहाल ये भी आज एक अच्छी और बड़ी अपडेट हम आपके लिए लेकर आए थे। अगली बात हम पीटीए से जुड़ी करना चाहेंगे, क्योंकि 805 के करीब पीटीए ऐसे हैं जिन्हें बैकडेट से रेगुलर कर दिया गया है कोर्ट के ऑर्डर के बाद। तो ये फैसला अब इनके लिए लागू हो चुका है। लंबी लड़ाई इन्हें भी लड़नी पड़ी, लेकिन बैकडेट से रेगुलर किया जा रहा है, ये इनके लिए सबसे बड़ी बात है। और 805 ये करीब संख्या है पीटीए की। Conductor Bharti पर अब देखिए हम आना चाहेंगे।
क्योंकि लोक सेवा आयोग की ओर से ये ली जाएगी प्रतियोगी परीक्षा ये ली जा रही है 10 दिसंबर को 11 बजे से 1 बजे तक। हालाँकि बाकी नियम उम्मीदवारों को और अभ्यर्थियों को पता होते ही हैं कि अपना रोल नंबर और एडमिट कार्ड, पहचान पत्र भी साथ में ले जाना है, फोटो भी साथ में ले जानी है, और भी कुछ ऐसे ही नियम बनाए गए हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं नेगेटिव मार्किंग को लेकर नया नियम इसमें सामने आया है और जितने भी इसमें उम्मीदवार हैं, क्योंकि लगभग ये यहाँ तीन सौ साठ के करीब पद भरे जाएंगे और इसमें अभ्यर्थी बताए जा रहे हैं तैंतालीस हज़ार पचहत्तर, तो अभ्यर्थियों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है, तो उनके लिए ये खबर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग को लेकर नया रूल सामने आया है। देखिए, मान लीजिए किसी प्रश्न का उत्तर उम्मीदवार द्वारा अगर गलत दिया जाता है तो एक चौथाई अंकों की कटौती दंड के रूप में की जाएगी और यदि कोई उम्मीदवार एक से अधिक उत्तर देता है तो उसे भी गलत उत्तर माना जाएगा। यदि कोई प्रश्न खाली छोड़ा जाता है, यानी उम्मीदवार द्वारा कोई भी उत्तर उसमें नहीं दिया जाएगा, तो उस प्रश्न के लिए कोई दंड नहीं होगा। हालांकि इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, लेकिन ये पहला पॉइंट आपको जरूर याद रखना होगा कि यदि किसी प्रश्न का उत्तर उम्मीदवार द्वारा गलत दिया जाता है तो एक चौथाई अंकों की कटौती दंड के रूप में यहाँ पर की जाएगी। तो ये इस बार हम एक नया रूल कह सकते हैं जो कि Conductor Bharti में सामने आया है और 10 दिसंबर को, क्योंकि ये प्रतियोगी परीक्षा होने जा रही है 360 के करीब पदों पर, तो तैंतालीस हज़ार पचहत्तर के करीब क्योंकि अभ्यर्थी हैं जो कि इसमें शामिल होने वाले हैं, तो उनसे जुड़ी ये खबर थी, इसलिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण थी। क्या आप जानते हैं हिमाचल के चार जिलों के डीसी को दिल्ली बुलाया गया है और कारण ये है कि इलेक्शन ट्रेनिंग के लिए इन्हें बुलाया गया है। दरअसल अभी लोकसभा चुनाव होने हैं, उन्हीं को मद्देनजर रखते हुए इन्हें दिल्ली बुला लिया गया है। इसमें कांगड़ा के जिलाधीश निपुण जिंदल हैं, मंडी के अरिंदम चौधरी हैं और कुल्लू के डीसी आशुतोष गर्ग हैं और किन्नौर के भी डीसी तौरुल रवीश शामिल हैं। हालांकि इससे पहले हमीरपुर और बिलासपुर के डीसी भी ट्रेनिंग के लिए जा चुके हैं। वेटनरी डॉक्टर से जुड़ी अगली जानकारी हम लेकर आए हैं। ये time स्केल से जुड़ी अपडेट है। चार नौ चौदह का time स्केल अब इन्हें मिल गया है। दरअसल कोर्ट में लंबी लड़ाई इन्हें भी अपने इस time स्केल के लिए लड़नी पड़ी, लेकिन अब इसके बाद आदेश जारी हो चुके हैं, वित्तीय लाभ इन्हें मिलने वाला है। कुल ये एक सौ सत्तावन के करीब वेटनरी डॉक्टर्स हैं जिन्हें वित्तीय लाभ जारी किया गया है और बीस दिसंबर तक इन्हें एरियर का भुगतान भी कर दिया जाएगा। सबसे अच्छी बात यह है क्योंकि एरियर को लेकर कई ऐसे वर्ग हैं जो कि असमंजस की स्थिति में रहते हैं ऐसे मामलों में, तो बीस दिसंबर तक एरियर का भुगतान भी इन्हें कर दिया जाएगा। इसके अलावा अगला वित्तीय लाभ भी अब इन्हें मिलने वाला है। ये एलोपैथी डॉक्टर्स के मुकाबले दरअसल इन्हें पहले ये time स्केल नहीं दिया जा रहा था, जिस बात का इन्होंने काफ़ी ऐतराज़ जताया था और हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक इनकी लड़ाई पहुंच गई थी। लेकिन अब देखा जा सकता है कि आदेश जारी हो चुके हैं, अब वित्तीय लाभ इन्हें भी ये मिलने जा रहा है और कुल जैसा कि हमने कहा एक सौ सत्तावन के करीब ये पशु चिकित्सक हैं। अब Sanan कमेटी पर आना चाहेंगे क्योंकि लगातार हमारे पास कमेंट्स आ रहे थे कि दीपक Sanan कमेटी की रिपोर्ट का क्या हुआ, फाइनल रिपोर्ट कब तक सबमिट होगी, बेरोजगार युवाओं में खासकर इसे लेकर इंतजार बना हुआ था। लेकिन ये अपडेट देने से पहले एक और बात हम आपको बता देते हैं कि देखिए कमेंट्स आप करते हैं, लेकिन जिस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल की जाती है वो आपके लिए भी परेशानी खड़ी कर सकती है। सरकारी कर्मचारी आपको बनना है तो ज़रूरी है अपना रवैया भी सही रखें, सरकारी कर्मचारी बनने लायक रखिए। तो अब अगली बात करना चाहेंगे Sanan कमेटी से जुड़ी, क्योंकि ये क्लास थ्री की भर्तियों को लेकर ये फाइनल रिपोर्ट सबमिट होनी थी और कार्मिक विभाग के जो सचिव हैं उन्हें ऑनलाइन सबमिट कर दी गई है दीपक Sanan की ओर से। हालाँकि दो नए फॉर्मूले इसमें इस्तेमाल किए जाएँगे, एक तो देखिए सीईटी और दूसरा सीबीटी, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट। इसे लेकर हमने आपको पहले भी जानकारी दी थी। नया फॉर्मूला लाया जा रहा है और ये क्वालिफिकेशन के आधार पर अब भर्तियां होंगी। पहले डिपार्टमेंटल वाइज होती थी, मान लीजिए तीन डिपार्टमेंट्स में अगर पद खाली चल रहे हैं तो तीनों डिपार्टमेंट्स के लिए अलग अलग तीन पोस्ट कोड निकलकर सामने आते थे, लेकिन अब आने वाले समय में ऐसा नहीं होगा। अब यहाँ मान लीजिए तीन या चार डिपार्टमेंट में पद खाली हैं और क्वालिफिकेशन उनके लिए सेम है, तो ऐसे में एक ही भर्ती कंडक्ट करवाई जाएगी। इससे क्या होगा कि कम से कम पोस्ट कोड्स होंगे, कम समय एक तरह से लगेगा और एक ही बारी में ये भर्ती हो पाएगी। यह नया रास्ता यहाँ Sanan कमेटी की ओर से निकाला गया है। दूसरी बड़ी बात हम सीबीटी सिस्टम पर करना चाहेंगे। Computer based test third party लेगी, इस पर हम पहले बारीकी से जानकारी दे चुके हैं किस तरह का टेस्ट रहेगा और थर्ड पार्टी की ओर से लिया जाएगा और क्वेश्चन बैंक अप्रोच से काम होगा। ये भी इसमें एक पॉइंट ऐड किया गया है और ऑनलाइन ढंग से ही इसमें आवेदन लिए जाएंगे, यानी कि ऑनलाइन तौर पर ही अब क्लास थ्री की भर्तियों के लिए यहाँ आवेदन लिए जाएंगे। ये भी सिफारिश कमेटी की ओर से दी गई है। लगभग देखिए यहाँ ये रिपोर्ट बनाने से पहले कमेटी ने 612 भर्ती विज्ञापन, 44 वार्षिक प्रशासनिक रिपोर्ट और 388 भर्ती नियमों नियमों की स्टडी की है। उसके बाद कहीं जाकर ये रूल्स बने हैं, लेकिन दो नए फॉर्मूले इस बार लागू होने वाले हैं। एक और बड़ा बदलाव किया गया है क्लास थ्री की भर्तियों के लिए, मिनिमम क्वालिफिकेशन प्लस टू रखी गई है और इक्विवेलेंस के प्रोविजन को भी हटा दिया गया है। यानी कि अगर सीधे तौर पर हम बात करें, क्योंकि जब हम ये कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट की बात कर रहे हैं तो जितने भी एग्जामिनेशन ग्रेजुएट वाली क्वालिफिकेशन वाली भर्तियां होंगी वो एक साथ कंडक्ट होने वाली हैं और दूसरी ओर सीनियर सेकेंडरी और मैट्रिक योग्यता के हिसाब से जिस भर्ती में क्वालिफिकेशन रखी जाएंगी वो एक साथ कंडक्ट की जाएंगी। तो क्वालिफिकेशन वाइज ही अब ये भर्तियां होंगी, ऑनलाइन तौर पर ही यहाँ आवेदन लिए जाएंगे, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट प्रणाली लागू की जाएगी। हालांकि हरियाणा में पेपर लीक होने का मामला सामने आया था, उसके बाद कई सवाल इस कमेटी की रिपोर्ट पर भी खड़े हो गए थे कि फिर हिमाचल प्रदेश में पारदर्शिता कैसे आ पाएगी अगर दूसरे राज्य में इसी प्रणाली में पेपर लीक हो रहा है। तो कई तरह के भरोसे अभी ये Sanan कमेटी की ओर से जताए गए हैं और पूरी ये कोशिश की जा रही है कि आने वाले समय में पेपर लीक ना हो, एक तरह से पारदर्शिता इन भर्तियों में आ सके। इसीलिए देखिए अब मिनिमम क्वालिफिकेशन को लेकर भी यहाँ डिसीजन ले लिया गया है। और ये जो देखिए कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट की सिफारिश रखी गई है Sanan कमेटी की ओर से, इसकी वैधता यानी कि वैलिडिटी तीन साल तक रहेगी। तो ये पूरी अपडेट हम आपके लिए लेकर आए थे, बारीकी से हमने आपको जानकारी दे दी है। क्वालिफिकेशन को लेकर भी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट को लेकर भी ऑनलाइन तौर पर यहाँ आवेदन मांगे जाएंगे। और तीसरी सबसे बड़ी बात हमने ये कही कि क्वेश्चन बैंक अप्रोच से इसमें काम होने वाला है। अभी ऑनलाइन एक तरह से फाइल बनाकर ये भेज दी गई है कार्मिक विभाग के सचिव को। अब इसके बाद क्या कुछ होता है और प्रोसेस कब तक शुरू हो पाता है ये देखना होगा। लेकिन बड़ी अपडेट आज हम लेकर आए थे बेरोजगार युवाओं के लिए, क्योंकि लगातार हमारे पास कमेंट्स आ रहे थे, इसलिए कोशिश हमारी ये रही कि आज ही ये जानकारी हम आपको दे सकें। वहीं आईजीएमसी में आज रोग कल्याण समिति की बैठक थी और ये मंत्री धनीराम शांडिल की अध्यक्षता में हुई है। तीन बड़े डिसीजन इसमें भी लिए गए हैं आईजीएमसी अस्पताल को लेकर। देखिए, अस्पताल में एक लैब को मॉड्यूलर लैब में विकसित किया जाएगा। दूसरा डिसीजन, एक करोड़ पचास लाख रुपए की लागत से नई डिजिटल एक्सरे मशीन स्थापित की जा रही है। और तीसरी बात यह है कि 128 स्लाइस स्कैन मशीन को भी एक सप्ताह के भीतर चालू कर दिया जाएगा। ये तीन डिसीजन हुए थे, रोग कल्याण समिति की बैठक थी मंत्री की अध्यक्षता में। हालांकि डिसीजन बहुत हुए हैं, लेकिन ये तीन मुख्य फैसले आज लिए गए हैं। तो फिलहाल के लिए यही अपडेट, फिर मिलेंगे नई खबर के साथ।